2006 में मुझे मलेरिया हुआ था और मुझे पहले से ही थायराइड था, तो मलेरिया के दौरान मैं वो 12 क्विनाइन खा लेने के बाद मेरा हीमोग्लोबिन डाउन हो गया और सोडियम डाउन हो गया और फिर हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा। फिर सलाइन लगे, 12 सलाइन लगे, 2 ब्लड चढ़े। उसके दौरान आहिस्ता आहिस्ता मैं डिप्रेशन में आ गई। मैं जब मेडिसिन ले रही थी उसके दौरान चेकअप किया तो वो अल्सर भी था। उसके 6 महीने के बाद मैंने बापूजी से दीक्षा लिया 2006 को। जो कहते हैं कि वो प्रभु हमसे हमारी नेगेटिव ऑरा को खींच लेते हैं, मुझे ऐसे लगा कुछ, मुझे कुछ अच्छा अनुभव हुआ। 2008 को बापूजी भुवनेश्वर में आए। मैंने बापूजी को बोल दिया कि बापूजी हमें डिप्रेशन है, रात को नींद नहीं आती, क्या करें बापूजी। बापूजी ऐसे गले से एक तुलसी का माला निकाला और दिखाया, इतना बड़ा तुलसी का माला गले में पहनना, और फिर बोले कि वो नींद की दवाई मत खाना, नींद की दवाई खाने से वो नर्व्स वीक हो जाते हैं, मैं मंत्र दूंगा, वो मंत्र जप करना, डिप्रेशन गायब हो जाएगा। फिर बापूजी ने सत्संग पंडाल में मंत्र दिया, सत्संग खत्म हो गया, बापूजी चले गए। फिर मेरे पतिदेव का भी टूरिंग जॉब है, वो भी चले गए 8 दिन के लिए बाहर। जब रात हुई तो मुझे गोली लेने की आदत हो गई थी, गोली लेने के लिए गई तो फिर याद आया कि गुरुदेव ने मना किया है, इसीलिए वो गोली के पास तो गई, फिर लौट के आ गई। फिर सोने के लिए आई तो नींद ही नहीं लगा। फिर क्या करूं, ऐसे इतना मन विचलित हुआ कि मैं सो नहीं पाई। बापूजी की एक छोटी सी तस्वीर था, उसको गले में लगा लिया और रोई, बहुत रोई कि बापूजी मुझे बचाओ इस खतरनाक बीमारी से। एक आशा रामायण की डीवीडी हमारे पास था, उनको वो डीवीडी बजाया, फिर वो सुनते सुनते रो रो के प्रभु जी मुझे बचाओ, आप ही हमारी माता पिता बंधु सखा हो, हे गोविंद, हे गोपाल, हे माधव, हे केशव, हे गुरुदेव, हमें बचाओ प्रभु, हमें नींद नहीं आती। ऐसे ऐसे बोल के कैसे सुबह हो गई। फिर दूसरे दिन फिर ऐसे ही हालत हुआ कि क्या करें, नींद नहीं आती। फिर ऐसे ही बापूजी के तस्वीर को गले लगाया, आशा रामायण ये डीवीडी बजाई। फिर ऐसे ऐसे हो के 2-3 दिन 4 दिन हो गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे कैसे नींद आने लगी मुझे मालूम नहीं। वो जो कहते हैं कि सचमुच गुरु है दीन दयाल, सहज ही कर देते हैं न्याल, इतनी सहजता से हमारी बीमारी दूर हो गई कि हमको पता ही नहीं चला कि कब रोते रोते हम सो गए, बापूजी कैसे क्या चमत्कार किया। लेकिन वही उस बीमारी के लिए डॉक्टर बोला था कि डिप्रेशन की बीमारी है, ये झट से ख़त्म नहीं होगा, उसको कई साल लगेंगे। हम इतना गोलियां ले रहे थे, 5-6 गोली सब बंद कर दिए। हमारी डॉक्टर, हमारे बापूजी ने हमें ठीक कर दिया और डिप्रेशन की बीमारी चली गई। हमको फिर से डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी।